राजधानी दिल्ली के राम मनोहर लोहिया अस्पताल से एक बेहद ही हैरान कर देने वाला वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसे देखकर आप भी दंग रह जाएँगे। दरअसल यहाँ उस वक्त हड़कंप मच गया जब एक बंदर अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर में जा घुसा। वायरल हो रहे वीडियो में देखा जा सकता है कि अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर के अंदर एक विशाल आकार का बंदर मज़े से घूम रहा है। बंदर अस्पताल के न्यूरो सर्जरी विभाग के ऑपरेशन थिएटर में घुसा था। वीडियो में अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर कर्मचारी को ऑपरेशन थिएटर से बंदर को भगाने की कोशिश करते हुए देखा जा सकता है। आपको बता दें कि एम्स और सफदरगंज के बाद राम मनोहर लोहिया राजधानी दिल्ली का तीसरा सबसे बड़ा अस्पताल है। बंदर के घुसने वाली वीडियो सात सितंबर की बताई जा रही है। बंदर अस्पताल के प्रतिबंधित क्षेत्र ऑपरेशन थिएटर में घुसा, जहाँ केवल डॉक्टर्स और अन्य स्टाफ सदस्यों को ही जाने की इजाज़त होती है। यहाँ तक कि मरीजों के परिजनों को भी ऑपरेशन थिएटर में इजाज़त जाने की नहीं होती। बताया जा रहा है कि राम मनोहर लोहिया अस्पताल प्रबंधन की लापरवाही की वजह से ऐसा हुआ है। अस्पताल के कर्मचारियों और अस्पताल के सुरक्षा सदस्यों की लापरवाही की वजह से बंदर ऑपरेशन थिएटर तक जा घुसा। अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर में बंदर के घुसने से मरीज़ भी घबरा गए। अस्पताल के कर्मचारियों ने छड़ी की मदद से बंदर को न्यूरो सर्जरी और विभाग के ऑपरेशन थिएटर से भगाया। वीडियो में उन्हें बंदर को भगाने की कोशिश करते हुए देखा जा सकता है। गनीमत रही कि बंदर ने अस्पताल में कोई हंगामा नहीं मचाया और अस्पताल में भर्ती मरीजों को भी कोई नुकसान नहीं पहुँचाया। ऑपरेशन थिएटर में बंदर के घुसने से अस्पताल की सुरक्षा संबंधी चिंताएँ बढ़ रही हैं। फ़िलहाल सोशल मीडिया पर ऑपरेशन थिएटर में घुसे इस बंदर का वीडियो जमकर वायरल हो रहा है और लोग इस पर अलग अलग तरह के कमेंट्स कर रहे हैं।